हेलो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं मोडियोलर्स ओफ रिजिडिटी के बारे में ठीक है तो उसको थोड़ा डीप में जानने से पहले हम थोड़ा डेफिनेशन पी उसकी जान लेते हैं तो यहां पर डेफिनेशन दी हुई है तो रेशियो ओप सियर स्ट्रेस टू तो कररसपॉंडिंग सियर स्ट्रेंड वीथीन तर्फ इलास्टिक लिमिट इस नोन एस मोडुलेस अज़ी अज़िडिलेटी तो सबसे पहले हम एलास्टिक लिमिट क्या उती हैं वह देखते हैं कि जब आप स्ट्रेस्ट्रेंड कव देखेंगे तब आपको एक पोह मिले गा जो है proportional limit उसके just उपर होगी elastic limit अब कव है वो proportional limit तक linear रहता है पर जब हम proportional limit से elastic limit तक जाते हैं तब कव deform तो होता है पर इतना ज्यादा नहीं होता उसका जो deformation है वो हम ignore कर सकते हैं या eliminate कर सकते हैं तो अगर वहां तक हम गए तो उस वाले point को हम elastic limit बोलेंगे ठीक है तो generally जो modulus of rigidity है उसे हम shear modulus करते हैं और उसे हम capital G या capital S से कर सकते हैं हमें पता है कि किसी भी material में shear strain के कारण उसमें shear stress develop होता है ठीक है पर यह जो modulus of rigidity है वह हम सिर्फ elastic limit तक ही measure कर सकते हैं तो हम अगर hook slow लगाए तो हम आगे भी बोला था कि elastic limit तक जो कव होगा वह थोड़ा बोड़ change होगा तो उसको अगर हम eliminate करके हम hook slow लगाए तो हमें यहां मिलेगा shear stress is directly proportional to shear strength अगर हम यहां से proportionality हटाए और equal to sign लगाए तो यहां पर constant आएगा जिसे हम जी बोलेंगे तो हम लिख सकते हैं कि shear stress is equal to g into गामा यानि कि shear strength ठीक है अगर हम जी को यहां पर equal to के इस साइड ले आए और यहां पर गामा को टाव के नहीं चले जाए तो यहां पर हमें मिलेगा g is equal to tau by gamma यानि कि shear stress upon shear strength ठीक है तो इस वाली रेशियो को हम बोलेंगे मोडिलेस ओफ रिजीडिटी जनरली मोडिलेस ओफ रिजीडिटी होती है वो किसी भी मट्रियल की रिजीडिटी मेजर मेंड के लिए यूस होता है किसी भी मट्रियल की रिजीडिटी हम मोडिलेस ओफ रिजीडिटी से मेजर हम कह सकते हैं कि किटी भी मट्रियल की अगर उस्माट्रियल बोथ रिजिड होगा और अगर उसकी मोडूलेस रिजिडिटी कम हुई तो वो माट्रियल कम रिजिड होगा ठीक है? सो थैंक यू फो वाचिंग